मैंदर परताब उसका कोई बस्ता नहीं उठा रहा था पलवर्वाज में मेरे साथ खड़े होगे कहने को त्यार नहीं कमान्ड में कि इस आदमी की इस आदमी ने मेरा कारयाल ले खोला मेरा दफतर चलाया और करंडलाल ने तो मुझे ना बूर डिवाई ना मेरी मदद करी क्यों नहीं किया रहे में रहें मुझे सुनने महारा कि इन्होंने हाई कमांड को दलाल के खिलाफ लिखके दिया यह चठी एक बंब होते हैं विधायक जी हां बंब है चठीयां बंब होती है करंडलाल भी कहता है कि मेरे खिलाफ चठी लिखी दी कॉंग्रेस ही उने अब आप कह रहे हो कि महंदर परताब ने कोई बात नहीं बनती तो सुवाशोधरी क्या तयारी है कि मैं पहले से आपको मंगूजी जियान होगा मैं पहले भी कहा है दोस्तो लमस्कार हर्याना में चौनाव है चौनाव की गतिविदियां इस समय बड़े जोरोंपर है चौनाव के अंदर तीन चीजे महत्त्पूर होती है पहली तयारी होती है प्रशासनिक की चुनाव कैसे कराए जाए दूसरी चुनाव होती है political parties की कि किन को candidate बनाय जाए और तीसरी तयारी होती है नेताओं की जो राजनेता होते हैं जनको चुनाव लड़ना होता है चुनाव लड़वाना होता है कि आखिर किसकी हवा बने किस तरफ जाएं किसका रुख ठीक बने ये सब कुछ राजनेताओं के लिए होता है पलवल के सुभाज चौदरी 2009 में इंडियर नेशनल लोगदल की टिकेट पर विधायक बने थे 2014 का चुनाव इंडियर नेशनल लोगदल के टिकेट पर लड़े लेकिन चुनाव लूज कर गए 2019 का चुनाव लड़ा नहीं एक राजनीतिक दोराये पर थे और अब 2024 है विधायक जी आ 2019 में था आप ने इंडियर नेशनल लोगदल छोड़ी थी और आपको भारती जंता पार्टी जोइन करनी थी यही दिन थे लगवक चुनाव डिक्लेयर हो गया था और आपकी इंतजार की घडियां खतम नहीं हो रही थी बीजेपी जोइन करने की वो इंतजार घडियां चुनाव डिक्लेयर हो गया पांच अक्टूबर से नामांकन पत्र भरने शुरू हो जाएंगे सुवाज चौदरी अब भारती जंता पार्टी छोड़ चुके हैं उस समय एनलो छोड़ी थी अब बीजेपी छोड़ी थी जी मुझे पता लगा आपका मन है कॉंग्रेस में जाने का उस समय भाजबा का रास्ता आप कहते थे करशनबाल गुजर ने नहीं खोड़ने दिया अब कॉंग्रेस का रास्ता कौन नहीं खोड़ने दे रहा है गुजवड़ी अच्छी बात कही आपने उन दुराइप खड है सुभाज शौदरी खुद नेता है ने अबड़ने लोग है जिन पर ठेकेदारी है अच्छा है समाज की ठेकेदारी चोई मेंदर परताब है समाज की ठेकेदारी सचिन पाइलेट पे हां समय सचान ते तकेदार плох यू पी से दो तीन नेता है चाह उनको मालो नगड़ साह कौन है इन्हें समाज से कोई लेना देना नहीं जी आपने बड़ा च्छा कर रहा उन्निस में क्रिशनपाल गूजर के मैं चक्र काड़ता रहा हूं सिर्फ इसलिए कि भाईचारे समाज की लिहास से कि वह मुझे जोईन करवा ले बीजे पी जोईन करवा ले बीजे पी जोई लिए खट्टर साहब ने अद्रग जी को का मिलो जोईन कर लो इस आदमी ने सब जिगह ये कह दिया बीजे पी जिस में किर संपाल गूजर कह रहा हूं सब कहें बगूजर एक हो जाएं गूजर एक तो जब हो जब यह ऐसे यह जो गटिया सतर के जो हमारे नेता हैं वो एक क्वोन भी ना दे क्योंकि एक होगे तो इन्हें कौन पूछाएगा मैंने सब जिगह मारा लास्ट में जाय के एक बड़ा सीनियर हो थे बीजे पी वहाने कि चाहदी साहब आपको क्रिसंपाल गूजर किसी हाल में बीजे पी जोए नहीं हम देगा लास्ट में सो दोसो पास ले गया इसके दुआरे दो बात हुई टेलिफोन मिलाता रहा मैं मैं बता रहा हूं अपने समाज के लोग है अच्छा रेट दोसों लोग बैठे इस चीप मिनिस्टर का टेलिफोन पंद्रे बीस मिनट आद गंटे जब हम बैठे मिला नहीं अच्छा दुर्बाग के ह हमारे सरमाज के दुर्बाग के हैं कि हम ऐसे लोगों को नेता मान रहे हैं फौन नहीं मिला फौन मिला तो मिला है न अच्छा और वो कह गया हमारे नेता ने टेलफोन तो मिलाए रे किसके मिला रहा हूं यह केंद्रे मंतरी है किर्शन पाल गुजर मनुलाल खट्टा जी था एक ही बात थी उसके बाद थी मैं तो आज तक तक कहई आज तो टेलफोन आज तक तो मिलो ना है चलो यह तो रही किर्शन पाल कुजर में राद गई बात गई रात गई बात गई ठीक अब हमारे लग और हमने जब बीजे भी छोड़ी तो हमने जो किर्शन पाल की करी अगर हमारा डंगा समाज होता, और यह कहता कि यह लड़ाई सही है, कोंसर समाज? जिन दोड़ाई सो लोगों को मैं ले गया था इसके बाद मिलवाने में, ना मैं बीजी पे में मिलवाई, टिकेट की दूसरी बात, उस समय की बता रहा हूँ, ठीक है, ठीक, आज वो लोग व सच्च्च राएपे, दोड़ाई, मेरे फिर वोई भाग में जो फूट गे, मेरे ही फूट रहे, महेंदर पड़ताब जिन देना उसका कोई बस्ता नहीं उठा रहा था, पलवर में, सुभाश चोधरी ने सबसे पहले महेंदर पड़ताब की पंचायत करी, दफतर खोला, म महेंदर पड़ताब मेरे साथ खड़े होगे, कहने को त्यार नहीं हाई कमांड में, कि इस आदमी की, इस आदमी ने मेरा कारयाल ले खोला, मेरा दफतर चलाया, और करंदलाल ने तो मुझे ना बूर दिवाई, ना मेरी मदद गरी, तो मैं कहता हूँ मेरा ही नहीं, मेरे सम माज कही दुर बाग गए, क्यों नहीं कहा रहा है महेंदर पड़ताब, स्याद हो सकता हूँ, विजय पड़ताब बेटे को लडाना चाहरा है, और हो सकता हूँ, टिकट कार दे उड़ता हूँ, तो सुवास चौदरी पड़ानेताना बन जाए कहीं है, नहीं, सुवास चौ मेरी मदद ही ना कर रहे, चार महीना से यह गुमा रहे है, आज मिलवाँ, कल मिलवाँ, आज मिलवाँ, आज मिलवाँ, आज जोएन करवाँ, हार ठक के फिर मैंने छोड़के, और गया कहीं, फिर मैंने अपना रस्ता बनाया, सुवास चौदरी जी, राज नेताओं को दिक अगर पार्टी में शामिल हो जाय कोई नेता, पार्टी की ताकत बढ़ेगी, बढ़ेगी, क्यों बढ़ेगी? पार्टी का कार्मा बढ़ेगा नेतागर पार्टी में आएंगे फिर आपको क्या लग रहा है केवल आपने कहा कि उन्हें लगता हूं कि विजय परताप की नाकटजा ये कुछ और ये कुछ और ये है मुझे लगता है आपको जबाद ने हुए हां लेकि ये जरूर है मुझे हां अप ने सुनने माहरा के इन्होंने क्यूंवे ये रही चिट्ठी दखी है मैंने कों भी नाली देखी ये चिट्ठी पैंब होते हैं पॉती है करंद लाल भी कहता है कि मेरे खिलाफ चिठी लिखी थी कॉंग्रेसियों ने अब आप कह रहे हो कि महेंदर परताप ने चिक्ठी लेगे दी फिर करंदलाल खिलाफ लेगे हैं मेरा आज मैंने प्रेस कॉन प्रेस किया मेरा मुद्धा भी यह यह कि कॉंग्रेस करंदलाल की मदद की मदद की मदद नहीं मिली आपको नहीं मिली महेंदर परताप की मदद की महेंदर परताप नहीं करें यह आप डर रहा है है जो सिधा आदमी आप कहतो हूं बहुत बड़े चाधरी है तो मांग लो अपने बेटे के लिए मांग मेरी तो आध तक इने मलाकात ना करवाई बहुत भड़ी बाद है आपको कहना चाहिए तो मैं तो घृटल से जानता हूं एक मजबूत और बुलब आदमी में जानता हूं आपके सामने की बात नहीं है, मैं जानता हूँ आपको बने अच्छे से, आपको घर से, आप भी मुझे जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, बिल्कुल, बिल्कुल, पड़ोसी है, आप परिवार है हमारा, युमानों ना, और एक सच्छे आदमी के साथ जब ऐसा होता है, तकली आती है, एसी आती है कि यह राजनीती को छोड़ के, अपने सामाजी काम में रह जाओ, मेरे कैबिर मैं सोचता हूँ, कि यह छोड़ दो, कुछ गोच नहीं, पाल नहीं, इस समाज की गंदगी है, यह तो गंदगी है, चलो, अब राजनीती पर आते हैं, आप बोलिए, बोल आती है, कि जो एक साल से अब आ रहे हैं, उनको टिकट नहीं देंगे, आप तो भी जोड़ भी नहीं हुए, यह नेता कहँ है, कुछ है, करें कुछ है, आप भी जानते हैं, अमर भी थी, और हमारी भी उमर भी थी, कोई पैमाना कहीं नहीं तोड़ना हो, तो वो तोड़ द चार चुनाव रणा हूँ, तीन हारा हूँ, एक जीत गया, मैं तो कहरा हूँ, जन्ता से पलवल की सभिया, एक और जिता दो नहीं तो फारिक करो हूँ, देखो सुवाज चौधरी के चारो चुनाव याद रहेंगे, वोदेवाला कम रहें, 2009 का याद रहेंगा, पहली दर करंदलाल को आपने हरा दिया, याद रहेंगा, पूरे हर्याने में, पूरे हर्याने में एक डंका पिटा था, यहरवान की मुझे लोग देखना आते था, उसके बाद कभी हर जाए, फिर कोई बात, पहला चुनाव हरने की बात थी, मैं मग्गू जी आपको बता दू, पागल हो गया, चलो, चलो, वो परसनल बाते हैं, अब आते हैं, अगली राजनीदी बे, दोजार चौइस की तयारी क्या आपके अब, अगर कॉंग्रेस, पहली बात तो जोइनिंग की रड़ाई, जोइन कर वा लें तो फिर टिकट की रड़ाई, टिकट दे दे तो फिर कर लाल भी लड़ो जाए मरजी, लड़ाई तो दला से रही फिर भी, नहीं, कहाना है कि BJP किसे देती है, किसे ना देगी, अच्छा, मलब दो लड़ाई तो पक्ती है, एक तो कॉंग्रेस में जाने की लड़ाई, एक चुनाव की लड़ाई, टिकट लिने की लड़ाई, शाम कांग्रेस में गयर कांग्रेस से छोड़ी आई, तो मैं इसलिए कांग्रेस मेरे फाइनल हो जाएगी टिकट, ये ठीक है, मैंने कहा लोगो, आई कमांड मेरे सुल्विराई, क्योंकि दलाल साब की सिकाथ बहुत, बात चल रही है, बात चल रही है, अब ये भोले बाबा की महर रहेगी चुनाव लड़ेगी तो इसलिए उस महर के कारण ही मैं वहां तक पहुँच पाया अर शंबावना स्हडेगो मुझे एशे तो नहीं जीन जीन हीấर हाई इसके जो दालां ने करा है डोनों चुनावा होगी है तो कह रहा है बीजेपी के बदले उतार रहा है तो कॉंगरेश को तब बैठा रहा है फिर भी आई कमांड ऐसे आदमी को टिकर देती है तो बहुत सके जनता विदाई भी करने की त्यारी कले दलाल चौधरी अगले सवाल बाद में आूँगा आपने ऐख बात कही कि वो कहेरें बदला चुखा रहे हैं बीजेपी वालों ने जो आप दलाल साब की बाइट बता रहे थे बाइग है मैंने सुनी होई इसको क्या मानते है क्या स्तर है राजनीटी का कोई आदमी बीजेपी में है मैं किसी का राम नहीं लए रहा है कि और दूसरी पारटी की मदफिकर कर रहा है कोई आदमी लोगदल में है लोगदल की जड़ों मठा किया समझते हो किसी है यह हमें तो लगती नहीं, हमें तो कैवेर मन करता है, सफरी हो जाएं, क्योंकि कहीं कोई स्टेंड भी नहीं रहा, यही मैंना प्रेस कौन पर इसलिए बढ़ाई थी कि मैं दलाल साब को आई कमांड क्यों टिकर दे, क्यों दे, कारण तो गिनवाव है, दोनों MP के चुनाब मे और वो तो खुले आम कहता है, आपको ध्यान होगा, आपको कहता है, मैं सब्सक्राम खुले आम करता हूँ, ओड़ा साब को वेड़ा साब, देखो, दुरबाग के नहीं है, कॉंग्रेस पार्टी का, कि नो के नो छेत्र में, पूर मुख्यमंत्री आवे, जो सिटेट में, आज उनकी बविश्वानी भी है, आज साब ये लोगने की मुख्यमंत्रे उड़ा साब, वो तो बात की बात है, कॉंग्रेस हाई कमाद देखे, बनेंगे नहीं बनेगे, मैं वाइच करूं कि नो के नो छेत्रों में, उड़ा साब आए, ये किसी में नहीं गया, और जो पलवल का एक अरियाने के पूर मुख्यमंत्री है, जिसके नाम साथ अरियाने में डंका बज रहा है, उस आदमी नहीं समझ रहा है, कि कटकटी हमने तो ये भी सुना कि बत्तमीजी चे बोला, चलो, अगर कॉंग्रेस की टिकट नहीं मिलती, कोई बात नहीं बनती, तो स अगू जी ध्यान होगा, मैंने पहले भी कहा, मेरे कोई क्रिटिकर दे देगा, ना देगा, मैं पंचाइज के थुरू, मैंने साथ तारिक को आज एलान कर दिया, कि पंचाइज बलाओंगा, थोड़े आदमिया हो, उसमें ज्यादा हो, ना कोई गिंतिया जा रहा हो, पांस से अपने गर मैं अपने गर, मस्तलब ये की जनता भी फैसला छोड़ दिया, कोई भीसली जादा हो, ना हो जादा हो कोई भीड़ी तो कम सेको रॉप्लात कर दोके आधाए, उन से बैठके चंचा हो जाएगी, कि मलों पांसल आदमी आगे, मनिवत चुनाब लड़ो गोज उठावा भी शुरू करो मेरसन, प्रोग्राम बना और बोट बांगनी शुरू करो। ठीक है। ऐसे पांचास सो लोग भी आगे, हजार आगे, यारे प्यारे, लोग, आम जनता छोटी तो मझे चाहती है। अब फारिक होगे, हवाज कॉंग्रेस की चली। सब फारिक होगे पलवल तो, बस दू-तीन लोगों की चर्चा है। वो ज्यादा आब 12-15 तो फारिक होगे। कॉंग्रेस में मैं यह कहता हूँ, काई में और काई की महाने दू-तीन आपे आया कॉंग्रेस के टिकट मांगे। कॉंग्रेस में मतलब करंदराल का यह ठीक कह रहे। करंदराल मींस कॉंग्रेस हुआ आदमी नहीं नहीं है। आप सभास चोधरी को जाने नहीं दे रहे। कौन मांगे गाटिकट फिर आप मैं वहीं कह रहा हूँ, दुर्बाग के नहीं है। और कांग्रेस पार्टी यह भी कहती हम सरकार बनाएंगे। बदलब अगर टिकट कॉंग्रेस नहीं अगर सही वित्रण नहीं करे। यह तो आप भी जानते हो मैं तीनों सौनों तीनों चारों सीटों पर नहीं प्रभाव सारी वेक्ते तो हैं इसमें कोई दोर आये नहीं है। आपका प्रभाव है पूरे और आपकी बात के धनी है। आखरी सवाल स्वाजी सब। बोली बोली है। बीजेपी में अभी आपने खुद का कि लंबी लाइन थी अब दो तीन, तीन, चार ऐसे कि अब चटाई होगी है। उस चटाई में एक नाम निकल के आया था। स्वाज चौधरी क्या मानते हैं। कौन बीजेपी में कौन लगता आपको क्या है दम। यह तो बीजेपी वाड़े चालो। मैं क्यों जा लेना। मुझे कोई पार्टी ठिकरते है। आलाग मैं बीजेपी मांग ना रहा है। लेकिन एक वैसे कह रहा हूं। मैं दलाल को प अशनपाल गुजर बेंठेगे। मेरा आम जनता से भी अपील है। साथ तारिक को भी कहना हूंगा मेरा आप चुनाव है। आप भी कहना हूं। मेरा यह लाज चुनाव होगा। और मैं यह चुनाव जनता फैसला करेगी तो? तो? मैं नहीं लग रहा है। सुबाद शौद यह है सुबाद शौदरी, पलवल और ब्रिज में अगर आप जाएं तो सुबाद शौदरी का नाम आप पूछ सकते हैं, अपनी बात के लिए धनिये माने जाते हैं। मैं आपको बात बताई सुबाद शौदरी के मन में एक टीस है आज उस बात को उनों ने बोल दिया। कि कहते हैं ना कि बड़े अर्मान से रखाता सरम तेरी कसम प्यार की दुनिया में तो एक दुनिया थी महेंदर परताब जी के साथ चुनाव में लगे थे। उम्मीद थी कि वो साथ देंगे पहले जो भी हुआ वो हुआ लेकिन वो उम्मीद पूरी नहीं हूँ, इसलिए टी आज की मुलाकात सुभाष चौधरी के साथ थी, कल फिर किसी और शक्सियत से आपको मिलवाएंगे, हमारे साथ लगातार जुड़े रहें, देखते रहें देश रो जाना, नमस्कार